अगर आप भी डिजिटल बोर्ड खरीद करके PPT और पीडीएफ से पढ़ाने में बहुत सारी परेशानी फील कर रहे हैं, जैसे कि आप जो भी पीडीएफ या PPT बना रहे हैं और जब उसको आप अपने बोर्ड पर इंपोर्ट करते हैं, व्हाइट बोर्ड या नोट सॉफ्टवेयर पर जब आप इंपोर्ट करते हैं लिखने के लिए वहाँ पे कुछ भी, तब वो कुछ इतना बड़ा खुलता है। चाहे आप कोई भी पेज वो ले लीजिए आप, वो इतना बड़ा खुलता है, वो छोटा पेज के रूप में ही खुलता है और आपको बाद में उसको जूम इन जूम आउट करना पड़ता है। पेज भरने के लिए उसको आपको जूम करना पड़ता है। और ये प्रॉब्लम सबसे बड़ा तब हो जाता है जब आपने 50 पेज, 100 पेज या 10-20 पेज ही पीडीएफ या PPT अपना बनाया है और उस पर आपको पढ़ाना है, फिर आप सभी पेज को जाकर के particular zoom in zoom out कर रहे हैं, तब जाकर के वो आपके बोर्ड पर फिट हो रहा है। तो ऐसी परेशानी अगर फील कर रहे हैं तो उसी परेशानी का सॉर्ट आउट या सॉल्यूशन हम इस वीडियो में आपको देंगे, तो इस वीडियो का पूरा देखें। हेलो नमस्कार, मैं हूं सोनू कुमार और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल PY Solutions पर। तो हम समझ लेते हैं कि आखिर वो दिक्कत क्या होता है। ये एक और दिक्कत इसमें आपको आता है, जैसे कि अभी जो आप ये पीडीएफ देख रहे हैं जो हमने इंपोर्ट किया है, इसमें क्या है कि एक ये धुंधला भी थोड़ा दिख रहा है, धुंधला भी दिख रहा है। तो बिल्कुल हाई क्वालिटी पीडीएफ हम अभी बना के दिखाएंगे आपको PPT पर, और उसको आप जब इंपोर्ट करेंगे अपने बोर्ड पर तो वो बिल्कुल फिट खुलेगा आपके बोर्ड पर, पूरा कॉर्नर चारों तरफ से वो पूरा कॉर्नर वो चारों तरफ से फिट ही खुलेगा। आपको बार-बार हर एक पेज पर जाकर के particular zoom in zoom out नहीं करना पड़ेगा। वो एक बड़ी समस्या है टीचर्स के लिए जो अपने बच्चों को सारे अपने कंटेंट को सॉल्व करके या उस पर पढ़ाने के बाद एज ए पीडीएफ सेंड करना चाहते हैं, उनके लिए एक बड़ी समस्या होती है। तो कैसे करना है, जो हमने ये पीडीएफ बनाया है हम इसी को ऐसा बनाएंगे जो फिट होगा और हाई क्वालिटी में खुलेगा भी। तो सबसे पहले हम इस सारे पीडीएफ को डिलीट कर देते हैं। पहले हम चलते हैं, इसको कोई नया फाइल ले लेते हैं, इसमें से न्यू। अब ये सारा हमारा खत्म हो गया पहले वाला, देखिए यहाँ पे अभी एक पेज ही है, खत्म हो गया हमारा। अब हम पहले पीडीएफ जनरेट कर लेते हैं। ये आप नॉर्मल अपने जो हम अभी पीडीएफ बनाएंगे PPT के थ्रू, ये आप नॉर्मल अपने डेस्कटॉप या लैपटॉप पर लैपटॉप पर भी कर सकते हैं, पर हमारे बोर्ड में ओपीएस लगा हुआ है तो हम इसमें बना के आपको दिखाएंगे। अगर ये समझ में आपको ना आए कि हमने कैसे पीडीएफ बनाया है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, हम दूसरा वीडियो बना देंगे उसमें कि कैसे आपको पीडीएफ बनाना है। हम जो एमएस ऑफिस इस्तेमाल करेंगे इसमें, ये एमएस ऑफिस 2016 है हमारे पास। एक बार फिर से देख लीजिए, आप लोग के पास कोई और भी हो सकता है। आप 2010 इस्तेमाल कर रहे हो, 13 इस्तेमाल कर रहे हो, 7 इस्तेमाल कर रहे हो, 19 इस्तेमाल कर रहे हो, कोई भी एमएस ऑफिस आप इस्तेमाल कर रहे हो उसमें आप ये कर सकते हैं। करना क्या है, आपको पावर पॉइंट खोलना है अपना।
पावर पॉइंट में कोई भी एक हम पहले से डिज़ाइन ले लेते हैं, जैसे ये डिज़ाइन हमारा है, ये डिज़ाइन हमारा है, ब्रिंग योर प्रेजेंटेशन, ये डिज़ाइन हमने ले लिया और ये डिज़ाइन से हम बनाते हैं हम अपना कंटेंट। ये अभी यही खुला था हमारा। इसमें क्या करना है, हम पावर पॉइंट खुलने के बाद हम आएंगे, जो यहाँ हमारा स्लाइड पहले खुला था वही है, हम आएंगे डिज़ाइन टैब में।
तो इसको हाई।
डिज़ाइन टैब में आ जाएंगे हम स्लाइड साइज में। स्लाइड साइड में आने के बाद आपको जो ये डिफ़ॉल्ट रेशियो है हमारा सोलह नौ का, हम यही रखेंगे। इसके नीचे हम आएंगे कस्टम स्लाइड साइज में, हम इसका साइज स्लाइड का हम चेंज करेंगे। कैसे करना है, अभी हमारे में सेंटीमीटर में आ रहा है तो हम कर देंगे, जो वाइड होगा वो होगा one three nine dot seven, ये हमारा वाइड हो गया, स्लाइड का वाइड हो गया एक सौ उनचालीस डॉट एक सौ उनचालीस पॉइंट सात सेंटीमीटर ये हमारे स्लाइड का वाइड है। अब हम आते हैं हाइट में। हाइट में हम चेंज करते हैं इसका अठहत्तर पॉइंट पाँच आठ एक, ये है हमारे स्लाइड का हाइट, ये होगा। अब इसमें हमारा स्लाइड बिल्कुल हाई क्वालिटी में हो जाएगा। जब भी हम इंपोर्ट करेंगे अपने व्हाइट बोर्ड पर तब ये क्वालिटी फटेगा नहीं इसका। पर अगर आप आपके पास सेंटीमीटर में नहीं शो करके ये साइज अगर आपके पास इंच में हो रहा है तब आप कितना डालेंगे, इसका हाइट आप डालेंगे 55 इंच, 55 इंच हाइट डालेंगे। और अगर आप आएंगे डालेंगे वाइड में तो वाइड डालेंगे तीस पॉइंट नौ आठ आठ इंच, ये आप हाइट डालेंगे अगर आपके सिस्टम में इंच में शो हो रहा है तब। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम इसको क्रिएट करते हैं, ओके करते हैं। तो हमारा साइड अभी स्लाइड हमारा अभी क्रिएट हो गया है। जैसे देखिए अभी नेक्स्ट स्लाइड पे भी हम आते हैं, दूसरे साइड पे भी आ गए, तीसरे साइड पे भी आ गए। इसका साइज हम चेक कर लेते हैं तो हमारे को वही शो हो रहा है wide one three nine dot seven centimetre और हाइट शो हो रहा है seven eight dot five eight one centimetre show हो रहा है। ओके करते हैं। अब हम इसको एक्सपोर्ट करते हैं, फाइल में आकर के सेव एज करते हैं। सेव एज हम सेव कर लेते हैं इसको डेस्कटॉप पर, न्यू फाइल नेम से सेव कर लिए और हम इसको पीडीएफ के रूप में सेव कर रहे हैं। यहीं पे पीडीएफ कन्वर्ट का ऑप्शन रहता है हमारे पास। न्यू फाइल पीडीएफ के रूप में हमने सेव किया इसको, हम फाइल नेम लिखा, अब सेव कर लेते हैं। डेस्कटॉप पर सेव हो रहा है, एक्सपोर्ट हो रहा है फाइल, यहाँ पे एक्सपोर्ट हो गया है, इसको हम हटाते हैं और PPT को भी हम हटा दे रहे हैं अभी। अब आते हैं अपने व्हाइट बोर्ड सॉफ्टवेयर पर। ये हमारा व्हाइट बोर्ड का सॉफ्टवेयर है। अब इसमें हम उसको इंपोर्ट करते हैं तो ये हमारा मेनू इंपोर्ट फाइल, और अब हम आते हैं डेस्कटॉप पे। अपने डेस्कटॉप पे हैं, यहाँ पे डेस्कटॉप दिख रहा है तो डेस्कटॉप पर से हम न्यू फाइल चूज कर लेते हैं, ओपन करते हैं।
ये पूरा फिट आया है। अब हम इसको जूम भी करेंगे। जूम करने के बाद भी जो आपका क्वालिटी है आपके कंटेंट का, वो बिल्कुल नहीं फट रहा है। अब कंटेंट इस तरह से क्रिएट करने के बाद भी जिनके भी बोर्ड पर फिट नहीं हो रहा है, सारे पेज को आपको अलग अलग जूम करना पड़ रहा है, तो वो आप यहाँ से वीडियो शो हो रहा है उसको आप देखेंगे तो आपको समझ में क्लियर आ जाएगा। और बाकी आपको किस तरह का जानकारी और चाहिए पूरे सेटअप के लिए, हाइब्रिड क्लास सेटअप या किसी तरह का जानकारी चाहिए, तो आप इस वीडियो पर क्लिक करें। और अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमें फॉलो करें। इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।